क्लास 9 गुदमनिक वादकु अप्यूब्स प्रण में आपका में तोप आपके आपको पेहले को पता चुके के अधन क्या वह रहा है आपके smallest unit of element are called atom एक आपको छोटी सी definition आपको पहले बता चुके कि atom क्या होगी आपको इसको तुरह से detail में कि इसकी element कर दो होता क्या है sorry atom होता क्या है so it is the smallest unit of matter यह किसी भी matter की क्या होगी सबसे छोटी unit होती है for example chop chop की सबसे छोटी unit क्या होगी एक छोटी से dust particle हो तो क्या होगा इस चीज़ का atom होगा which may or may not have an independent existence जो कि किसी भी element के साथ या उसके बिना के क्या कर सकता है freely exist कर सकता है हमारे environment में but to always take part in a chemical reaction यह किसी भी element लिया जो हमारा compound होगा उसके साथ को freely exist करता है नहीं भी करता है लेकिन यह जो है हमेशा chemical reaction में हिस्सा लेता है it is always take part in a chemical reaction so this is called atom now how small are atoms atoms कितना जादा छोटा हो सकता है यह हम इमेजिन भी नहीं कर सकते कि atom जो है आपका कितना जादा स्माल हो सकता है so atomic radius is measured in nanometer जो आपका atom है atom को किसमे मेजर करते हैं radius में मेजर करते हैं nanometer आपकी बहुत ही ज्यादा किसी होती है small size होती है means 1 by 10 to the power 9 meter है ना यह क्या होती है nanometer की size होती है इसको हम atom को क्या करते हैं मेजर करते हैं फिर हम next आते है symbol of atom of various elements आपको ऐसे अलगर elements के atoms के symbol हो है Dalton ने अपनी stories में दिये थे Dalton ने बताया था कि हर एक जो element है उसका particular symbol होता है जिससे कि वो क्या होते है identify होते हैं इसमें कितने atom है क्या इसका mass होगा और यह किस element का क्या है symbol है या atoms बात करते हैं तो यह किस दिया था आपको Dalton ने दिया था फिर Dalton को बरगे इसने क्या क्या था सजेस्ट किया था कि आप किसी भी element का name उसके first letter से for example हमने लिए में